आपको बात करें दोस्तों तो रेयर साइड में आपको वाइड काम बांक डिया गिया है जहां पर आपको जेम कट टेक्स्चर आपको दिखने में डिया है ग्रीन और वालेट कलर इसका जो स्टार्टिंग प्राइड रखा गया है दोस्तों आपको छे हजार एमिज का बैटरी दिया गया है बड़ी से डिस्प्रेय दिगी है दोस्तों तो आज दोस्तों इस वीडियो को आप देखते रहे हैं इस वीडियो में हम बात करने वाले कर लिजेगा आईए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं तो सबसे पहले बात करते हैं इंफिनिक्स स्मार्ट 4 प्लस का डिस्प्ले के बारे में डिस्प्ले दोस्तों आपको काफी बड़ा दिया गया है 6.82 इंच का HD plus IPS डिस्प्ले पोवाइड किया गया है जहां पे आपको वाटर ड्रॉप नॉज दिया गया है इंफिनिक्स दोस्तों इसको मिनी ड्रॉप नॉज भी बोलता है 90.5% स्कीन टू बाडी रेशियो दिया गया है 20.5 इस्टु 9 का स्पेक्स रेशियो दिया गया है तो बेज़स दोस्तों काफी गम देखने को मिलेगा अच्छी बात है दोस्तों आपको फेस उनलॉक का फीचर दिया गया है और साथ में दोस्तों आपको टॉप में LED नोटिफिकेशन भी दिया गया है आगे बढ़ते हो आप बहुत कर लेते हैं इन्फिनिक्स स्मार्ट 4 प्लस के पोसेसर के बारे में तो दोस्तों इस स्मार्ट फोन में मीडिय 6.2 के साथ connectivity और battery की बात करेंगे दोस्तो तो charging के लिए micro USB port दिया गया है 3.5 ओर दिया गया है dual SIM slot SD card को option मिल जाता है यानि कि दोस्तो triple card slot दिया गया है 2 4G SIM लगा पाएंगे 1 SD card लगा पाएंगे जिसको आप expand कर सकते हैं 256 वी तक अच्छी बात है दोस्तो dual voltage का support दिया गया है साथ में आपको DTS sound का भी support मिल जाता है by it दोस्तो आपको 6000 image का दिया गया है 10 watt charging support के साथ हाता है और box में आपको 10 watt का charger भी दिया गया है और अब बात कर लेते हैं inflix smart 4 plus के design और cameras के बारे में design के बारे में बात करें दोस्तो तो rear side में आपको कुछ इस तरही का design दिया गया है जहां पर आपको plastic bag दिया गया है rear side में दोस्तो jam cut texture design दिया गया है जहां पर आपको glossy finishing देखने को मिल जाता है अच्छी बात है दोस्तो आपको rear side में physical fingerprint दिया गया है और secondary camera आपको depth sensor दिया गया है बाकि दोस्तो आप 1080p में video record कर पाएंगे bouquet mode मिल जाता है panorama mode दिया गया है और भी दोस्तो काफी सारे features दिये गये है selfie camera के अगर हम बात करें दोस्तो तो 8 megapixel के दिये गये है f2.0 परचे के साथ आता है और साथ में दोस्तो आपको LED flashlight भी दिये गये है और आप finally दोस्तो बात करते है Infinix Smart 4 Plus को आप कब से खरीद सकते है इंडिया में तो इसका जो पहला sale है दोस्तो 28 July से इंडिया में स्टार्ट होने वाला flip card पे link मैं आपको description में दे दूँगा तो दोस्तों Infinix Smart 4 Plus के बारे में कुछ ही थे information उमीद करता हूँ आपको एफ वीडियो पसंद आया होगा और अगर आपको एफ वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कर देगा और मेरे चेह को सब्सक्राइब कर लीजएगा धन्यवाद